नमस्कार दोस्तों, आपका ABS CLASSES में स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत का भूगोल, भारत किस प्रकार से बसा हुआ है, किस प्रकार से बना हुआ है, इसका संरचना, इसके बारे में बात करेंगे। और भूगोल मतलब कि भूमि किस प्रकार गोल है, इसमें भारत कहाँ पर स्थित है, इसके बारे में हम बात करेंगे। यह हमारा एक नया विषय आज से स्टार्ट हो गया है। इसमें हम बहुत से विषय वस्तु के बारे में जानेंगे। हमारा बहुत से इसमें टॉपिक है, इसमें हमारे पूरे एक एक क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। इसमें हम देखेंगे कि जो हमारे विषय वस्तु हैं उसके बारे में पहले हम जान लेंगे कि इसमें कौन-कौन से हैं। तो ये हमारे पहले हमारा इसमें हम देखेंगे कि हमारे विषय वस्तु विषय वस्तु कौन-कौन से हैं, किस किस टॉपिक पे हम बात करेंगे, किस किस टॉपिक पे हम वीडियो में अपलोड करके आपको बताएंगे कि कौन-कौन सा किस विषय में क्या पढ़ना है, मतलब भारत के भूगोल में कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ना है, कहाँ-कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो हमारा पहला टॉपिक है भारत का सामान्य परिचय। भारत के सामान्य परिचय में हम बात करेंगे कि भारत का सामान्य परिचय मतलब भारत कहाँ, मतलब कहाँ पर बसा हुआ है, पृथ्वी के किस भाग में बसा हुआ है और इसमें कहाँ पे कौन से देश से सीमा लगता है, किस प्रकार से मतलब कौन-कौन से महासागर हैं, कौन-कौन से पर्वत पठार हैं। इसमें तो हमारा ये इसकी सीमा पहले बात करेंगे और इसका जो क्षेत्रफल है, लंबाई चौड़ाई, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरा हमारा टॉपिक रहेगा भू आकृति विभाजन। भू आकृति विभाजन में हमारा पर्वत पठार, मैदान, द्वीप, रेगिस्तान, मतलब कि भारत में कौन-कौन से पर्वत हैं, पठार हैं, मैदान हैं, द्वीप हैं और रेगिस्तान, इसके बारे में हम बात करेंगे। तीसरा हमारा रहेगा टॉपिक जो है नदियाँ। नदियाँ मतलब भारत में कौन-कौन सी नदियाँ हैं, प्रमुख नदियाँ हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। और हर एक वीडियो आप इनको देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसमें हर एक नदियों का टॉपिक पूर्ण रूप से बताया जाएगा और बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए जाएंगे। चौथा हमारा रहेगा जलवायु। जलवायु पर आधारित रहेगा कि भारत की जलवायु कैसी है और किस क्षेत्र में, जैसे दक्षिण में भारत की जलवायु किस प्रकार कैसे है और उत्तर में किस प्रकार, मतलब चारों दिशा में हर एक दिशाओं में हम बताएंगे कि इसमें जलवायु हमारी कौन कौन से और कहाँ कहाँ पर कैसी है, ठीक है। और ये हमारा जो हो गया पांचवा, इसमें होगा मृदा। मृदा में हम बताएंगे कि जैसे कहाँ की मिट्टी काली है, कहाँ की मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है, तो इसके इस प्रकार कहाँ की मिट्टी रेतीली है, कौन से क्षेत्र की मिट्टी, मतलब भारत की किस स्थिति में, कौन सी स्थिति में, मतलब कि जैसे दक्षिण में हो गया, दक्षिण की मिट्टी किस प्रकार है, दक्षिण भारत की मिट्टी किस प्रकार है, इसमें मृदा के बारे में बात करेंगे। कृषि हो गया, कृषि हमारा नेक्स्ट है। इसमें हम देखेंगे कि हमारा कृषि मतलब कि जैसे भारत का संरचना हो गया, भारत का संरचना कुछ इस प्रकार से है, जैसे कि ये हमारा हो गया, ये इस प्रकार से हम बनाएंगे, ये हमारा हो गया भारत, ठीक है ना। इस प्रकार से हम बनाएंगे, जैसे ये हमारा हो गया भारत, ठीक है, ये हमारा इंडिया हो गया। इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन सी, जैसे कि भारत में कौन कौन सी मिट्टी है, कृषि है और ये जलवायु किस प्रकार से है, ठीक है। जैसे इस प्रकार से मतलब कि यहाँ पे ये दक्षिण भारत कहलाता है, तो दक्षिण भारत में हम देखेंगे कृषि किस प्रकार से है, पूर्व में किस प्रकार से है, उत्तर में किस प्रकार से है और पश्चिम में किस प्रकार से, मतलब कौन कौन सी खेती होती है और इसकी जो दर है क्या है, उत्पादन दर क्या है। इसमें हम देखेंगे कि हमारा नेक्स्ट हमारा पर्यावरण पर बात करेंगे। पर्यावरण हमारा टॉपिक पर रहेगा। पर्यावरण में देखेंगे कि कौन किस प्रकार से कहाँ पे वर्षा होती है और किस प्रकार से कहाँ कहाँ कौन कैसा पर्यावरण है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे संसाधन। संसाधन की उपलब्धियाँ किस प्रकार सी है और कौन-कौन से क्षेत्रों में विकसित है, उसके बारे में हम बात करेंगे। उद्योग, उद्योग में हम बात करेंगे कि जैसे लघु उद्योग, कुटीर उद्योग है, तो उसमें हमारे जो बड़े-बड़े उद्योग हैं, इंडस्ट्री हो गई, उसमें हम बात करेंगे। परिवहन में हम नेक्स्ट हम बात करेंगे। परिवहन हमारा टॉपिक रहेगा। इसमें यातायात के साधन, वायुयान और जहाज यान, समुद्री यान, इसमें पूरे हम एक एक क्वेश्चन टॉपिक बात करेंगे। जनजातियाँ हो गया, हमारा जनजाति में जैसे हो गया कि हमारे भारत में बहुत सारे जनजाति हैं, तो इसमें हम मध्य प्रदेश के बारे में भी बात करेंगे और बहुत सारे जनजातियों के बारे में बात करेंगे। इसमें हमारा कई कई इसके अंदर जनजातियों के बारे में हम बात करेंगे। और हमारे हो गया जैसे हमारा ये लास्ट में हम इसमें बात करेंगे जनगणना। जनगणना में हम बात करेंगे कि भारत की जो जनसंख्या है वह उसका जो दर है, कितना दर है, पुरुष मतलब महिला पुरुष का अनुपात कितना है और कहाँ पे किसकी जन जनसंख्या ज़्यादा थी कम थी, उसके बारे में हम बात करेंगे। और हमारा जो मुख्य टॉपिक रहेगा 2011, मतलब 2011 की जनगणना के बारे में हम बात करेंगे कि 2011 की जनगणना में कौन-कौन से किस किस क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या थी और किस क्षेत्र में कम थी, इसके बारे में हम आंकड़ा फिर बताएंगे कि किस प्रकार से निकाला जाता है, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। ये दोस्तों हमारा पूरे इतने टॉपिक हो गए। विषय वस्तु एक बार फिर से देख लेते हैं। इसमें रहेगा भारत का समान परिचय, दूसरे में रहेगा भू आकृति चित्र विभाजन, विभाजन में पर्वत, पठार, मैदान और द्वीप, रेगिस्तान के बारे में बात करेंगे। तीसरा हमारा हो गया नदियाँ, चौथा जलवायु, मृदा, कृषि, पर्यावरण, संसाधन, उद्योग, परिवहन, जनजातियाँ और जनगणना 2011, ठीक है ना। जनगणना हमारा 2011 के बारे में बात करेंगे। ये हमारा भारत कुछ इस प्रकार से बना हुआ है, इसको हम ऐसे ये बना देंगे, ठीक है। और ये इस प्रकार से साधारण इसका नक्शा है। इसमें हम देखेंगे कि ये हमारा पूरा ऐसे इस प्रकार से कुछ भारत बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें हमारा जब हम बात करेंगे कि भारत की, भारत की जनसंख्या हमेशा मतलब कि भारत की जो ए, कोड है लकी नंबर, ठीक है, भारत की लकी नंबर हमेशा सात होती है, सात होती है लकी नंबर। इसमें हम बात करेंगे कि जो भी इसका आंसर आएगा या फिर लास्ट में जो भी आएगा रीजनिंग करेंगे तो उसमें सात आएगा। जैसे कि भारत के सात पड़ोसी देश हो गए, ठीक है ना, उसी प्रकार से हम बात करेंगे।